देश में महँगाई है और जनता त्रस्त है। महँगाई से इस हद तक जनता त्रस्त है कि अब सब्जी खरीदने या दाल आटा खरीदने से पहले जनता अपना जेब चेक कर रही है कि क्या मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं जाके दुकान में खरीद पाऊंगा या नहीं। इस वजह से जनता की थाली से लगातार धीरे-धीरे एक-एक कर सब्जी और दाल खत्म होते जा रहे हैं। नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHit AWaz. महंगाई को लेकर Congress के महिलाओं ने बीजेपी के ऑफिस के सामने धरना प्रदर्शन किया था। धरना बीजेपी ऑफिस का घेराव करते हुए उन्होंने धरना प्रदर्शन किया, जिसके बाद पुलिस ने उन्हें कंट्रोल करने की कोशिश की और वही कंट्रोल करते करते पुलिस इस हद तक आगे रही कि महिलाओं के साथ बदसलूकी करने लगी। आप जरा ये वीडियो देखिए कैसे एक पुलिस ऑफिसर महिला के ऊपर हाथ उठा रहा है। महिला जो प्रदर्शन कर रही है और महंगाई को लेकर बीजेपी से सवाल कर रही है, केंद्र मंत्री से, प्रधानमंत्री से सवाल कर रही है। वो लोग बीजेपी दफ्तर के सामने प्रदर्शन कर रहे थे और बीजेपी दफ्तर का घेराव कर शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे थे, जिसके बाद पुलिस ने उनके साथ बदसलूकी की। आप ये वीडियो में साफ तौर पर देख पा रहे होंगे। वहीं इस महंगाई को लेकर कई सारे पॉलिटिकल पार्टी और प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी ट्वीट किया है। ट्वीट मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ उन्होंने क्या कुछ ट्वीट किया है। प्रियंका गांधी ने लिखा है, महंगाई चरम पर है, भाजपा सरकार के पास जनता को राहत देने के लिए कोई तरीका नहीं है। बेरोजगारी चरम पर है, भाजपा सरकार के पास युवाओं को रोजगार देने के लिए कोई तरीका नहीं है। भाजपा सरकार काम के नाम पर जीरो है, इसलिए दाम के दम पर खरीद फरोख्त कर जनता के बीच जाने की तैयारी कर रही है। वहीं इसके साथ इंडियन यूथ Congress ने भी एक ट्वीट किया है और इसमें लिखा है, ये खबर आप तक तो पहुंच ही गई होगी, MODI जी ने एक नया गिफ्ट दिया है। इस ट्वीट के साथ जनसत्ता न्यूज़पेपर का एक कटिंग है और उसका हेडलाइन है, लोगों को फिर लगा महंगाई का झटका, एलपीजी गैस सिलेंडर के दाम में हुई बढ़ोतरी। इसके नीचे खबर है, एलपीजी गैस सिलेंडर की दिल्ली में बिक्री कीमत एक हजार सात सौ तिहत्तर रुपये से बढ़कर एक हजार सात सौ अस्सी रुपये प्रति सिलेंडर कर दिया गया है। तो ये रहा महंगाई का दर। आपको अगर बता दूं सब्जी और दाल की महंगाई किस हद तक जा चुकी है, तो आपकी पुरान, आपको बता दूं पुरानी कीमतें और अब की जो ताज़ा कीमत है उसकी बता रही हूं। अरहर दाल जो पहले 120 रुपये हुआ करती थी, अब की, अब इसका दाम 160 रुपया हो चुका है। मूंग का दाल जो पहले 110 रुपये हुआ करती थी, अब ये 130 रुपये के मिल रहे हैं।
उड़द का दाल जो पहले 120 रुपये के हुआ करता था, अब 150 रुपये हो चुके हैं। चना दाल जो पैंसठ रुपये का हुआ करता था, अब पिचासी रुपये में मिलेंगे आपको। मसूर दाल 90 था, पहले इसकी कीमत 90 हुआ करता था, अब ये दाल 120 रुपये में मिल रहा है। उड़द साबुत दाल जो पंचानवे रुपये में पहले मिला करता था, अब इसकी कीमत बढ़कर 130 रुपये हो चुका है। जीरा जीरा भी पीछे नहीं है। जीरा एक आ, ऐसा कॉमन मसाला है जो हर सब्जी में, दाल में तड़का लगाने के काम आता है। अब ये जीरा भी महंगाई में पीछे नहीं रह गया है। जो जीरा 350 रुपये किलो पहले मिला करता था, अब उसकी कीमत बढ़कर 740 रुपये हो गई है। वहीं सब्जियों की बात करें तो टमाटर 140 से 160 के बीच मिल रहा है। अदरक 400 रुपये हो गया है। नींबू 100 से 120 रुपये मिल रहा है। वहीं धनिया पत्ता जो आ, बहुत ही सब्जियों का स्वाद बढ़ाने के लिए बहुत ही कारगर होता है, वो धनिया पत्ता अब चार सौ रुपये किलो मिल रहा है। लहसुन 120 से 150 रुपये मिल रहा है। वहीं हरी मिर्च, अगर आप सोच रहे हो कि अगर सब्जी और दाल महंगा है तो हम नून रोटी और नमक, नून यानी नमक रोटी और मिर्चा खा लें, तो आप मिर्च भी नहीं खाएंगे, क्योंकि मिर्च भी इस लड़ाई में पीछे नहीं है। महंगाई की मार में मिर्च भी आगे निकलता हुआ जा रहा है। महंगाई में मिर्च, हरा मिर्च जो है 130 रुपये से 150 रुपये मिल रहा है। वहीं बोड़ा जो है 100 से 120 रुपये हो चुका है। तो ये है महंगाई का स्तर। अभी आ, आपको बता दें, समाजवादी पार्टी ने भी इस पर ट्वीट किया है और साफ तौर पर बीजेपी सरकार पर निशाना साधा है, योगी सरकार पर निशाना साधा है। समाजवादी पार्टी ने ट्वीट किया है, भाजपा सरकार की महंगाई खा गई आम आदमी की कमाई। टमाटर हो या अदरक, परवल हो या शिमला मिर्च, दाल छू रहे आसमान। आम आदमी क्या कमाए, क्या खाए, क्या बचाए, मुख्यमंत्री बताएं। खाने पीने की वस्तुओं के दाम बांधे सरकार। इस साफ तौर पर योगी सरकार पर निशाना साधा गया है। आप महंगाई से कितना परेशान है, कितना त्रस्त है और आपका इस पर क्या ख्याल है, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। देखते रहिए Janhit Awaz ब्यूटीगिरी।